पर देखिए क्या कोट किया जा रहा है।
जहां तक
अभी वो कह रहे हैं कि जो जयशंकर जी ने पार्लियामेंट में बोला था कि they are a much bigger economy than ours, तो उसको कोट करके आज कांग्रेस ने ये सवाल पूछा है कि क्या आप ये कह रहे हैं कि आप क्षमता नहीं रखते हैं china का मुकाबला करने की, जब आप खुद कोई मंत्री कहते हैं कि वो हमसे एक बड़ी इकोनॉमी है।
जी कांग्रेस को भी मालूम है china की स्थिति क्या है। आई I mean mean, किसको हम बेवकूफ़ बना रहे हैं? उन जब उनकी सरकार थी तो वो तो हमेशा घुटना टेकते थे china के आगे। कब उन्होंने स्टैंड लिया, कब china ने एक्सेप्ट किया कि हम वो अपनी पेट्रोलिंग नहीं करते।
अच्छा। डॉक्टर कांगो,
जब एक एक आप फिर से पूछ, एक स्ट्रेटेजिक पॉइंट में आपको बता, देखिए देपसांग में पेट्रोलिंग पॉइंट टेन से लेकर तेरह और ग्यारह ए बी है, मतलब पांच पेट्रोलिंग पॉइंट है जहां आप नहीं जा सकते थे पहले, क्योंकि उन्होंने बंद कर दिया था जाना। और वो बहुत सेंसिटिव है क्योंकि वो कराकोरम हाईवे के साथ जाती है। अब हमारे पेट्रोल जो है दस दिन के बाद वहां जाना शुरू करेंगे, पंद्रह आदमी महीने में दो बार जाएंगे। कुछ तो प्रोग्रेस है ना इसमें।
ठीक है, प्रोग्रेस तो है, भले से ही आप माने ना माने डॉक्टर भालचंद्र कांगो। और कर्नल टिक्कू कह रहे हैं कि मानसिकता बदल गई है, एक वो जो दब्बू सा रवैया था वो अब नहीं रहा है,
मुझे लगता है कि जो मुख्य सवाल है इसके ऊपर चर्चा नहीं हो रही है। बीस, 2020 में china ने एग्रेसिव भूमिका क्यों ली थी,
क्योंकि ये china का रवैया है।
इसका जब तक जवाब नहीं मिलता है तब तक
वो 2020 क्या, वो तो सालों साल से जब से china एग्जिस्टेंस में है तब से उनका अग्रेसिव रवैया है।
तब तक कोई कंक्लूजन पे आना मुश्किल है।
नहीं, मुश्किल नहीं है।
क्यों लिया था आपके हिसाब से 2020 में उन्होंने ऐसा रवैया?
दूसरी बात ऐसी है, ब्रिक्स की मीटिंग चल रही है। ब्रिक्स किसके, ब्रिक्स किस लिए चल रही है? ब्रिक्स ये इंपीरियलिज्म को काउंटर करने के लिए है
ये उसमें से निकलेंगे ही नहीं।
और उसमें india का, india की भूमिका बड़ी अहम है। ये चीन भी जानता है, ये रशिया भी जानता है और इसीलिए india के साथ ज्यादा दुश्मनी करके फायदा नहीं है। ये चीन का इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग है, उसीलिए चीन ने एक स्टेप आगे आया है, लेकिन उसकी टेक्निकलिटीज आने के बाद मालूम हो जाएगा। यहां तक मेरा सवाल है और हमारे पार्टी का सवाल है, हम ये कहेंगे कि हमारा नेबर हम चूज नहीं कर सकते। नेबर ये फिजिकल है और उसके लिए कोई भी नेबर के साथ हमारा डायलॉग और डिस्कशन यही तरीका होना चाहिए प्रॉब्लम सॉल्व करने का। और उसकी उस बहाने उस बेसिस के ऊपर मैं इस एग्रीमेंट का स्वागत करता हूं कि कम से कम एक स्टेप क्यों ना हम आगे बढ़े हैं, और उसीलिए उसका स्वागत करता हूं, क्योंकि ये मिलिटेंसी के सिवाय ये बताता है कि डायलॉग और discussion is the only way forward as far as the neighbours are concern. और मुझे लगता है कि ये मैसेज बड़े स्ट्रांगली जाता है और
चलिए, ये तो कमाल हो गया, सीपीआई का समर्थन आपको मिल गया है।
<laughs> और सब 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 हमसाए देशों के साथ करना चाहिए। और ये बोल रहा है कि पाकिस्तान से भी बात करो, सब बोला इन्होंने, सब।
डायलॉग और डिस्कशन को सपोर्ट है हमारा,
नहीं तो डायलॉग और डिस्कशन ही तो हो रहा है।
करना ही चाहिए। डायलॉग और डिस्कशन के सिवाय कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं,
शिवम त्यागी,
Thank you.
Dialogue और डिस्कशन के सिवाय कोई भी प्रॉब्लम हल नहीं होगा।
देखिए, हम तो यही कह रहे हैं, हम तो लगातार यही कह रहे हैं कि बॉर्डर इश्यूज को लेकर जो है डिस्कशंस की आवश्यकता थी, जो लगातार हम करते आए हैं, और उसके बाद कहीं ना कहीं स्थितियां आज बेहतर हुई हैं। और जहां तक बात डी एस्केलेशन और डिसएंगेजमेंट की है वो भी होनी है, obviously it will take time, but hundred percent ये होगा और ये सामने दिखाई भी दे रहा है। अब ये कहते हैं कि china ने 2020 में ऐसा क्यों किया? china से 14 देशों की सीमाएं लगती हैं, अ, मतलब धरती और पानी की अगर हम बात करें, 14 के 14 पे डिस्प्यूट है उसका, और 14 की 14 कंट्रीज पे वो मानता है कि उसकी जमीन उन्होंने ली हुई है। पाकिस्तान जिसको वो सबसे ज्यादा पपेट करता है वो उस तक को भी मानता है। अब ये हमसे पूछ रहे हैं, कहते हैं नहीं नहीं अब ऐसा 2020 में क्यों हुआ? मैं मानता हूं कि हिंदुस्तान और china कहीं ना कहीं डेवलपिंग नेशंस हैं, और जिस तरह से स्थितियां बेहतर हुई हैं, जिस तरीके से कोविड में कहीं ना कहीं china के ऊपर एक अलग टाइप का बर्डन गया है, और जिस तरीके से भारत बढ़ा है साउथ ईस्ट एशिया में, जिस तरीके से हम आगे बढ़ रहे हैं और हिंदुस्तान की जो स्थिति बन रही है, कोई भी हमें इग्नोर नहीं कर सकता। और मैं एक और चीज कहना चाहता हूं, और एक और चीज कहना चाहता हूं, विषय बहुत साफ है, यहां पर सरकार
डॉक्टर कांगो, हाँ
देखिए, मैं इंटरवीन करना चाहता हूं।
की एक क्लियर फर्म पॉलिसी का होना बेहद जरूरी था, जो आज तक हम कम से कम china के विषय में तो लैक करते आए हैं।
बीच, बीच में एक स्टेटमेंट हुआ था,
डॉक्टर कांगो आप हंस रहे थे, क्यों?
नहीं, बीच में एक स्टेटमेंट किया गया कि china की इकोनॉमी बड़ी बुरी है। आज ही पेपर में स्टेटमेंट है कि हमारे पास से फॉरेन इन्वेस्टमेंट जाकर रिमूव होकर ज्यादा से ज्यादा फॉरेन इन्वेस्टमेंट china में जा रहा है।
हालत खराब है।
तो इकोनॉमी अच्छी है क्या बुरी है ये हमको समझता है कि इन्वेस्टर को समझता है? ये सीधे सीधी बात है कि इकोनॉमी बुरी है, ये हमारे मन, मन के ख्याल है, वास्तविक ऐसे नहीं है। उसीलिए मेरे को लगता है कि जरा सोच समझकर इस स्टेटमेंट को करना चाहिए कि चाइनीज इकोनॉमी बुरी नहीं है, india के साथ वो कंपटीशन कर रहे हैं। मुख्य सवाल मुझे लगता है कि क्या china हमारा कॉम्पिटिटर है क्या एनिमी है, इसके ऊपर बहस होनी होनी, होने की जरूरत है।
सर, कंपेटिटर तो वो है, इस बारे में कोई शक ही नहीं है।
आज मुझे लगता है कि 2014 से लेकर 2020 तक
सवाल मैं आपसे ये पूछ रही थी कि एक कंपेटिटर की तरफ जो मानसिकता होती है, पहले के जमाने में कैसी होती थी कि दब करके रहना है china से, अब क्या वो मानसिकता बदली है जो कि गलवान में अब दिखाई दिया है, जो समझौता हुआ उसे दिखाई दिया है? ये मेरा सवाल था डॉक्टर कांगो।
देखिए उन्नीस, 1914 से लेकर 1920 तक हमारे पॉलिसी में काफी बदलाव हुए हैं। एक हम, हम प्रो इंपीरियलिज्म हो गए हैं। क्वाड ये क्या बताता है? क्वाड की डिस्कशन नहीं है।
2014 से।
China is very much disturb about Quad, और ये क्वाड का डिस्कशन करेंगे तो क्वाड, क्वाड ये बताता है कि मोदी ट्रंप, अब की बार ट्रंप, ये बोलने का वजह क्या थी कि हम पूरी तरह से प्रो अमेरिकन होने की कोशिश कर रहे थे।
हम्म, china को लेकर के मानसिकता बदली है कि नहीं बदली है?
उसके लिए china ने, मेरे को लगता है कि 2000, इसके लिए 2020 में china ने हमको बताया कि you will have to come back to your neutral stand, और वो आज वापस आए हैं। उसीलिए पुतिन को, यूक्रेन को सब जगह बोल रहे हैं कि हम शांता, शांति वार्ता करेंगे, लेकिन इजराइल के साथ, इजराइल और पैलेस्टाइन में शांति वार्ता की बात नहीं करते हैं।
सर, आपने पूरा समझा दिया जियोपॉलिटिक्स, मैं आपसे सवाल अलग पूछ रही थी।
तो ये प्रो अमेरिकन स्टैंड जो है वो हमको मुश्किल में डालेगा।
मैं ये पूछ रही थी कि china के विस्तारवाद को लेकर के पहले भारत में एक ये सहमति थी कि डोंट पोक द ड्रैगन, जिसको कहते हैं कि china को पंगा मत लो, अब ये मानसिकता बदली है और भारत ये सोचता है कि अगर हमसे भिड़ेंगे तो आपको जवाब मिलेगा। क्या आप ये मानते हैं?
देखिए, ये प्रोजेक्ट किया जाता है, असलियत ये है कि नहीं, ये टेक्निकलिटीज के बाद ही मालूम हो जाएगा।
ठीक है, टेक्निकलिटी, सब टेक्निकलिटी पे आ जाता है शिवम त्यागी। अभी तो पता नहीं है ना कि china माना क्या है।
See there is no permanent friend and permanent enemy in international politics. बहुत सीधी सी बात है। मैं मानता हूं कि आपकी पार्टी का नाम कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ india है, लेकिन उसकी रूट्स कहां से हैं, आपका दिल थोड़ा सा किसकी तरफ नरम है ये देश जानता है। अब मैं उसमें ज्यादा डिटेलिंग में नहीं जाना चाहता, लेकिन ठीक है भाई, आप रहते तो इसी देश में है ना। कहते वो नहीं china की हालत खराब नहीं है, china 4.8 की रिकॉर्ड से बढ़ रहा है जीडीपी में, हम 7 प्लस बढ़ रहे हैं। हम नहीं कह रहे हैं कि उनकी जीडीपी इन साइज हमसे ज्यादा नहीं है, लेकिन इस समय ग्रोथ की जो स्थिति है वो बेहतर है हमारी।
अरे भाई फॉरेन इन्वेस्टमेंट क्यों जा रहा है china में? china में इन्वेस्टर क्यों जा रहे हैं india से?
इस समय अगर हम ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में टॉप थ्री में हैं तो इसकी स्थिति बेहतर है हमारी।
अरे हिंदुस्तान से पैसे निकालकर china में जा रहे हैं,
इस समय अगर मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग में हम नंबर टू हैं तो स्थिति बेहतर है हमारी।
हिंदुस्तान से पैसे निकालकर china में जा रहे हैं भाई।
इस समय अगर इंफ्रास्ट्रक्चर में हम दुनिया में यूएस को सरपास करके सिर्फ china से पीछे है तो इसमें स्थिति बेहतर है हमारी। और मैं एक और चीज कहना चाहता हूं, हम पीछे क्यों हैं भाई? पिछले चालीस साल उठाकर देखिए ना, जब china जो है प्रोडक्शन में काम कर रहा था, हम यहां पर शाहबानों के केस पलटने में और न जाने किन किन चीजों में लगे हुए थे। दादाजी, नानाजी, चाचा जी, फूफा जी इन्हीं चीजों में लगे हुए थे, पॉलिटिक्स कर ही नहीं रहे थे। जब हमें कहीं ना कहीं अपनी इकोनॉमी को बेहतर करना था, हमने नहीं किया।
अरे भाई शाहबानो का राम, राम मंदिर बाबरी, राम मंदिर बाबरी मस्जिद का इशू किसने निकाला था?
जब china में रेवोल्यूशन आया उस समय हिंदुस्तान स्टेगनेंट बैठा हुआ था, हमें वहां काम करने की आवश्यकता थी भाई।
राम मंदिर बाबरी मस्जिद का इशू किसने निकाला था?
ये जो चीजें आज हो रही हैं, ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर आज बन रहा है, ये आज की आवश्यकता नहीं थी।
राम मंदिर बाबरी मस्जिद के इशू के ऊपर इस देश में पंद्रह साल किसने हंगामा किया था?
अगर अट्ठावन साल में देश में काम किया होता तो देश को सड़कों की आवश्यकता आज नहीं होती, ये चालीस साल पहले हो जाना था, लेकिन नहीं हुआ। लेकिन आज आपको बुरा लगता है, आपको लगता है china बहुत बेहतर कर रहा है, क्योंकि पिछले पचास साल का जो बैकलॉग है उसको बेहतर करने में स्थितियां आने में जो आज बनी है ये समय लगा है, और ये दस साल में इसीलिए हिंदुस्तान बेहतर है और जवाब दे पा रहा है।
ठीक है पंकज जी, घूम।
Thank you.
ठीक।